आज मैं आप से शेयर करूंगी नार्यल की लट्डो की मिठाई की रेसिपी जिसके निया मिठाई है यह कोई भी कंपनी का आपको मिल जाएगा बादार में असानी से एक कप दूद मिल्क पाउडर दीसी घी केसर जो के मैंने दूद में भीगोकर रखे थी यह हम बाद में इस देसी हुई चेनी आप चाहिना तो साबत चेनी भी डाल सकते हैं दाने वाली और यह पूट कर रखी है यह भी हम असमें डालेंगे हम देसी घी बहुत थोड़ा देसी यह डालना है ए चोला हमें मेडियम स्लो रखना है अब हम डाल देंगे इसमें नारेल का ब्राधा आप इसी अब हमें डाल दूब ये उसको इस तरीके से हरके हरके भूल ने बूलना नहीं है हमें कोल्डर म्राउन नहीं करना है तहीं तो यह अच्छे से जाक घी में अब हम डाल देंगे इसमें चोटी लाइटी का पॉंड़ा तो देखिए हमारे नारियल का बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं हुआ है और अब हम डाल देंगे इसमें दूद बहुत डालकर इसमें इसको भी अच्छा से मिक्स कर लेना है और अब हम डाल देंगे इसमें उच्चीनी विसी हुई आप अपने क्रेस के अकार्डिंग डालें भी मसल् Kashyam देखिए यह बहुत अ जबती मिक्स हो जाएंगी देखिए पैसी हुई चेन ही यह डालेंगे तैसमें अक्छा जार्न बहुत अच्छे से आप अपने के चेन डालकर उसका पावडर बना लें पावडर सुगर बन जाएगी तो अब हम डाल गए इसमें यह मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर लालने से बहुत ही अच्छे बादार जैसे लड्डू बनकर तयार हो जाएंगे बस हमारे बनकर इसका मिश्टन तयार है बस अब मैं के लड्डू बनाऊंगी तो देखिए गैस मैंने आप कर दिये बस अब हम इसे रूम टंप्रेचर पर रख देंगे और जब यह त्मलका ठंडा हो जाएगा तब हम इसके लड्डू बनाएंगे तो देखिए यह हमारा नारियर के लड्डू का मिश्टन हमारा ठंडा हो चुका है बस इससे हमें हलका गुन गुना ही रखना है और अब मैंने एक नाप लिया है आप इस नाप से बनाएंगे तो एक सी बनकर आएंगे लड्डू इसी तरीके से हम सारे लड्डू इस नाप से लेकर तयार कर लेंगे इस सभी लड्डू मैंने बना कर तयार करकर रख लेंगे हैं अब हम इसे एक सेर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे इस तरीके से में नाजियल के एक बार कोटिंग करूंगी अब मैंने एक रेसर दूद में भी वह कर रख ली थी आप चाहें तो इस पर कुछ भी लगा सकते हैं मैं आपको दो तरीके के दिखाऊंगी आप चाहें तो इसमें बादाम गिर लगा सकते हैं तो देखिए बनका जटपट तयार है हमारे नाजियल के लड़ू आप भी अपने घर में ट्राइब कीजिए इस दिवाली बहुत ही आसान रेसेपी है बहुत ही जल्दी बनका तयार हो जाती है आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक केज़ें सब्स्क्राइब झाल